चोर तो आपने बहुत देखे होंगे पर हम आपको दिखाते हैं एक ऐसे चोर को जिसने चोरी के लिए माता मंदिर को चुना चोर देर रात मंदिर में घुस कर फिर माता जी के सामने हाथ जोड कर प्रणाम करते हुए मंदिर में रखी दान पेटी को चोरी कर लेता है चोर की यह चोरी मंदिर के अंदर लगे CCTV कैमरी में कैद हुई है चोर की तस्वीर सामने आने के बाद अब पुलिस उसकी तलास में जुट गई है चोरी की घटना माडो ताल थाना के सूखा गाउं की है पांच अगस्त की रात को चोर बड़े ही चालाकी से दबे पाउं लक्षमी माता के मंदिर में घुश कर बहुत ही सांती से बिना आवाज की तीन दान पेटी को उठा कर ले गया है चोर ने अपने चेहरे को पूरी तरह से ढख रखा था लक्षमी माता मंदिर के पुजारी ने पुलिस को बताया कि चोर ने पहले तो मंदिर के में गिट का ताला तोड़ा इसके बाद वहां रखी तीन दान पेटियां सहीत मंदिर में लगे दो बड़े घंटे और पूजन के बरतन भी देगया है पुलिस आप CCTV फूटिज की आधार पर अगजात चोर की तलास कर रही है ब्यूर रिपोर्ट ब्राट 24 नियोज